Hello everyone, myself Deepika Arora from hashtag bcpskvclasses। आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास-10th एक्सरसाइज 13.1 से question number 9। A wooden article was made by the scooping out a hemisphere from each end of a solid cylinder as shown in figure 13.11. If the height of the cylinder is 10 centimeter and its base is radius 3.5 centimeter, find the total surface area of the article. इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमारे पास एक वुड का सॉलिड सिलेंडर गिवन है और इसमें से टू हेमिस्फेरिकल शेप निकाल ली जाती हैं जो कट करके स्कूप से कहा गया है ना, एक स्कूप यहाँ से और एक स्कूप यहाँ से निकाल लिया जाता है। तो ये हेमिस्फेरिकल शेप तो कट हो गई, रिमेनिंग जो एरिया है हमें इसका टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है। इस क्वेश्चन में हमें सिलेंडर की हाइट गिवन है 10 सेंटीमीटर और हमारे पास सिलेंडर की रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर। और आप देख सकते हैं जो हमारे पास सिलेंडर की रेडियस है वो ही किसकी रेडियस है, हेमिस्फेयर की। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे लिख लेते हैं हाइट ऑफ सिलेंडर कितनी गिवन है, 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ 10 सेंटीमीटर। रेडियस कितनी गिवन है, सिलेंडर की रेडियस हो जाएगी 3.5 सेंटीमीटर। और जितनी हमारे पास रेडियस किसकी, सिलेंडर की है, उतनी किसकी हो जाएगी, हेमिस्फेयर की। तो इसको भी लिख लेते हैं 3.5 सेंटीमीटर। हमें फाइंड करना है total surface area of article. Total surface area of article, मेरे पास यहाँ पे स्पेस नहीं है इसलिए मैं नीचे लिख रही हूँ इसे, C S A of cylinder. अब देखिए सी एस ए क्यों लिया मैंने, जब हमारे पास सिलेंडर में जो टॉप और बॉटम इंक्लूड नहीं होते तो क्या फाइंड करते हैं, सी एस ए। इसीलिए मैंने इसको लिखा C S A of cylinder. Next हमारे पास क्या है, 2। देखिए हेमिस्फेयर है ना, हेमिस्फेयर का फॉर्मूला लगाएंगे, क्या लगाएंगे, सी एस ए। अब देखिए जब हम ये वाला पार्ट ऐसे इसको खोद कर निकाल रहे हैं, जैसे कि आइसक्रीम निकालते हैं ना स्कूप से, तो उसका कोई टॉप नहीं है, ये वाले, ये वाला एरिया नहीं है, ये दोनों एरिया, एक तो टॉप नहीं है और एक बॉटम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको ना लेकर के हम ये वाला एरिया लेंगे, ये वाला और ये वाला। तो ये भी क्या कहलाता है, कर्व्ड सरफेस एरिया। और हेमिस्फेयर कितने हैं, 2, तो मैंने 2 लिख लिया इनटू में curved surface area of hemisphere.
ऑफ सिलेंडर क्या होता है? Two pi R H plus में टू इंटू में टू किस लिए लगाया है? क्योंकि हमारे पास हेमिस्फीयर कितने हैं? टू है, two pi R square. Now common ले लेते हैं, कॉमन क्या आ जाएगा? टू पाई आर, क्योंकि दोनों में टू पाई आर क्या है? कॉमन है। यहाँ पे आ जाएगा एच प्लस टू आर। तो वैल्यू पुट कर देते हैं, टू इंटू में पाई की वैल्यू होती है twenty two upon seven, radius क्या हो जाएगी? थ्री पॉइंट फाइव, एच कितना हो जाएगा हमारे पास, हाइट कितने गिवन है? टेन, प्लस टू इंटू में थ्री पॉइंट फाइव। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रिमूव करते हैं, नीचे क्या आ जाएगा? टेन आ जाएगा। सेवन वन द सेवन, सेवन फाइव द थर्टी फाइव। अब ये फाइव से कट कर देते हैं, फाइव वन द फाइव, फाइव टू द टेन, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। ये हमारे पास कितना आ गया? Twenty two. Ten plus two into three point five, देखिए आप यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करके दिखा देती हूँ। Two five the ten, two three the six और वन कितना आ गया? Seven point zero. Seven point zero मतलब सेवन होता है। कितना आ जाएगा? ट्वेंटी टू इंटू में सेवनटीन, ये हमारे पास आ जाएगा three seventy four centimetre square और यही हो जाए हमारा answer. If you have any doubt any query please comment below in the comment section. Video अच्छी लगी तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि लेटेस्ट आने वाले नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय।